आशा करता हूं आप सब बहुत अच्छे होंगे। मेरा नाम है सिद्धांत अग्निहोत्री, Study Glows पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आज हम चैप्टर चौबीस parliamentary forums की बात करेंगे। बहुत ही छोटा चैप्टर है, फटाक से इसको खत्म करते हैं। सिड अंडरस्कोर ई कनेक्ट मेरा फेसबुक पेज है, सिद्धांत अग्निहोत्री के नाम से मेरी फेसबुक प्रोफाइल है, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया है। ट्विटर पे मैं आ गया हूँ, ये रही मेरी आईडी। दोस्तों देखिए, parliamentary forums, forums मतलब क्या होता है? फोरम्स एक ग्रुप होता है, फोरम एक प्लेटफॉर्म होता है जहां पे आप इशू को एड्रेस कर सकते हैं। तो भाई हमारे यहाँ भी ऐसी फोरम्स है। parliamentary forums की बात है तो भैया हमारे पार्लियामेंट में फोरम्स बनाई गई हैं, समझ रहे हैं। आपने अक्सर देखा होगा कि जो मिनिस्टर्स हैं वो दुनिया भर में घूमते हैं, कभी यूनाइटेड नेशंस की मीटिंग अटेंड करने जा रहे हैं, कभी डब्ल्यू एच ओ की मीटिंग अटेंड करने जा रहे हैं, कभी यूनिसेफ की मीटिंग अटेंड करने जा रहे हैं। वो इसीलिए होता है क्योंकि वो इस पार्लियामेंट्री फोरम का हिस्सा होते हैं। तो जब भी आप पार्लियामेंट्री फोरम का हिस्सा हैं तो इशू आपको एड्रेस करने पड़ेंगे। बहुत ही अच्छा कंसेप्ट है दोस्तों, क्योंकि अगर पार्लियामेंट्री forums नहीं होंगी तो जो इंपॉर्टेंट इश्यूज हैं उनको कैसे हम एड्रेस कर सकते हैं। कहने का मतलब यह है कि आप देखिए, हर एक चीज को हमने कवर किया है, हर एक चीज का प्रावधान है, वाटर कंजर्वेशन का प्रावधान है, बच्चों का बच्चों की पढ़ाई का प्रावधान है, यूथ को कैसे नौकरियां दी जाए, स्किल डेवलपमेंट कैसे, उसका प्रावधान है। हम इसमें पार्लियामेंट में कोई एक्ट ला सकते हैं, हम स्कीम्स लॉन्च कर सकते हैं, हम हमारे पास कमिटीज हैं और फोरम्स हैं, उसके बावजूद डेवलपमेंट नहीं है। अब आप समझ ही सकते होंगे कि कितनी गड़बड़ चल रही है। तो फिलहाल आठ parliamentary forums है। पहली पार्लियामेंट्री फोरम दो हज़ार पांच में सेटअप हुई थी और उसके बाद सात पार्लियामेंट्री फोरम और सेटअप हुई। तो ये दो हज़ार पांच से कंसेप्ट आया है। तो सबसे पहले तो वाटर कंजर्वेशन एंड मैनेजमेंट पे पार्लियामेंट्री फोरम है, यूथ पे पार्लियामेंट्री फोरम है, चिल्ड्रंस पे पार्लियामेंट्री फोरम है, पब्लिक हेल्थ और पॉपुलेशन पे पार्लियामेंट्री फोरम है, ग्लोबल वार्मिंग और क्लाइमेट चेंज पे भी है, ठीक है, और डिजास्टर मैनेजमेंट। तो ये दो आप देखिए इंपॉर्टेंट, कितना ज्यादा इंपॉर्टेंट है। पार्लियामेंट्री फोरम की जरूरत वक्त दर वक्त पड़ती रहती है, हो सकता है अभी और फोरम्स हो जाए, है ना। अब क्लाइमेट चेंज और ग्लोबल वार्मिंग आपको पता ही है ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी के सबसे बड़ी प्रॉब्लम है, हमारे अस्तित्व का सवाल है। पेरिस क्लाइमेट डील के हिसाब से हमको दो डिग्री सेल्सियस तक दो हज़ार तीस तक टेम्परेचर को रोकना है, मतलब दो डिग्री सेल्सियस तक बढ़ने नहीं देना है, इसको डेढ़ डिग्री सेल्सियस और उससे कम रखना है जो एवरेज टेम्परेचर है। अगर ये डेढ़ डिग्री से आगे चला गया और दो डिग्री तक पहुंच गया, हम गए काम से, हम फिर पूरी तरीके से गए काम से, ठीक है। फिर ऐसे ऐसे खतरनाक इंसिडेंट होंगे, डिजास्टर्स आएंगे कि हम सोच भी नहीं सकते। तो उसके लिए भी फोरम बनाई है, ठीक है। आर्टिजन्स और क्राफ्ट्स पीपल, ताकि हमारी डोमेस्टिक इंडस्ट्रीज बची रहे और ये जो आर्टिस्ट हैं ये और क्राफ्ट्समैन हैं इनको बचाया जा सके, इस पे भी फोरम है। और ये M D G millennium development goals पे भी फोरम है, ठीक है, जो यूनाइटेड नेशंस के हैं। अब देखिए ऑब्जेक्टिव जो है और फंक्शंस ये फंक्शन जो है इसको रटने की जरूरत नहीं है। देखिए हम इस जो ये आठ फोरम्स हैं इनके फंक्शंस को डिस्कस करेंगे, लेकिन आप रटिए नहीं, आप समझ लीजिए, ठीक है। कैसे समझ लीजिए, इनके काम एक ही है, ठीक है, एक ही है, बस एरिया बदल जाता है। जैसे वाटर कंजर्वेशन की बात करें तो वाटर कंजर्वेशन में ये जो ऑब्जेक्टिव है ये आप अप्लाई कर देंगे, बस एरिया बदल जाएगा, ये ऑब्जेक्टिव वाटर कंजर्वेशन के सेक्टर में होंगे। चिल्ड्रंस की बात करें तो ये ऑब्जेक्टिव चिल्ड्रंस पे लग जाएंगे, आप समझ रहे हैं ना। तो ये ऑब्जेक्टिव आप लगा दीजिए, बस एरिया बदल जाएगा, ठीक है। तो ऑब्जेक्टिव पहले समझ लीजिए और फिर इसको हम कट कॉपी पेस्ट हर सेक्टर में कर देंगे, ठीक है। ऑब्जेक्टिव क्या है parliamentary forums की? सबसे पहले तो जो मेंबर्स होते हैं, ठीक है, मेंबर्स लगातार इंटरैक्ट करते हैं जो भी parliamentary forums का हिस्सा होते हैं, जो मिनिस्टर्स कंसर्न है। जैसे आपको पता ही है कि आ, हमारे हेल्थ मिनिस्ट्री है, तो parliamentary forum on public health, इसके जो मेंबर्स होंगे लगातार ये मिनिस्टर्स से इंटरैक्ट करेंगे, एक्सपर्ट से इंटरैक्ट करेंगे, स्ट्रैटेजीज बनाएंगे, रिपोर्ट्स तैयार करेंगे और उसके बाद एडवाइस करेंगे और डिस्कशन भी होगा। पार्लियामेंट में बाकायदा डिस्कशन भी होता है, ठीक है। ये पार्लियामेंट्री फोरम का यही ऑब्जेक्टिव है कि देखो, एनालाइज करो और डिस्कस करो, और अगर उसका कोई सही समाधान निकले तो उसके लिए कानून लेके आओ या स्कीम्स लॉन्च करो, समझ रहे हैं। उसके बाद दोस्तों जो मेंबर्स हैं उनके जो की एरियाज ऑफ कंसर्न है, मतलब जिस भी पार्लियामेंट्री फोरम का वो हिस्सा है उसके सिचुएशन को देखेंगे, ग्राउंड लेवल ग्राउंड रियलिटी क्या है उसको देखेंगे, लेटेस्ट इंफॉर्मेशन नॉलेज सब कुछ गैदर करेंगे। इसमें देश में भी जो एक्सपर्ट्स हैं और बाहर जो एक्सपर्ट्स रहते हैं उनसे भी कंसल्ट करेंगे। और last but not the least, collaboration होता है N G Os, newspapers, United Nations, internet etcetera, ठीक है। तो अब हम सबसे पहले देखते हैं कि कॉम्पोजिशन क्या है। कॉम्पोजिशन दोस्तों, इसमें जो स्पीकर ऑफ लोकसभा होता है वो होता है हमारा ex officio president of all forums, ठीक है। अब पार्लियामेंट्री फोरम ऑन पॉपुलेशन और पब्लिक हेल्थ को छोड़ के स्पीकर ऑफ लोकसभा सारी फोरम्स का एक्स ऑफिशियो प्रेसिडेंट होता है, और उसके बाद स्पीकर जो होता है वो को प्रेसिडेंट होता है, ठीक है। फिर deputy chairman, deputy speaker of Lok Sabha और जो कंसर्न मिनिस्टर्स होते हैं, ठीक है, जो स्टैंडिंग कमिटीज के मेंबर्स होते हैं उसके चेयरमैन जो होते हैं वो एक्स ऑफिशियो वाइस प्रेसिडेंट होते हैं। अब हर फोरम में इकतीस मेंबर्स से ज्यादा नहीं होंगे, ठीक है। इसमें प्रेसिडेंट, को प्रेसिडेंट और वाइस प्रेसिडेंट इंक्लूड नहीं है, या मेंबर्स की बात हो रही है ये अलग है, ठीक है। इकतीस मेंबर्स में प्रेसिडेंट, को प्रेसिडेंट और वाइस प्रेसिडेंट, मतलब शुरू के दो को आप हटा दीजिए तो इकतीस मेंबर्स से ज्यादा नहीं होंगे, जिसमें इक्कीस लोकसभा से, दस राज्यसभा से, समझ रहे हैं। अब उसके बाद दोस्तों सबसे पहले वाटर कंजर्वेशन की फोरम को हम देखते हैं। जाहिर सी बात है इसमें जो अब भैया हमारा अंडरग्राउंड वाटर वैसे सूखता जा रहा है, बहुत प्रॉब्लम है, वाटर लेवल बहुत नीचे जा रहा है, तो वाटर कंजर्वेशन को तो मतलब पानी को तो हमको बचाना ही पड़ेगा। नीति आयोग की रिपोर्ट है दो हज़ार तीस में भारत में आधे से ज्यादा जनता जो है पानी को तरस जाएगी, बहुत प्रॉब्लम हो जाएंगी। और आपको पता ही है गर्मी आते ही प्रॉब्लम्स बढ़ जाती हैं। तो भैया इन सारी प्रॉब्लम्स को एड्रेस करो, ठीक है, बाकायदा स्कीम्स बनाई जाए, प्रोग्राम चलाया जाए गवर्नमेंट और ऑर्गेनाइजेशन द्वारा। उसके बाद किस तरीके से इस प्रॉब्लम को सॉल्व करना है वो हमको देखना है। पार्लियामेंट में लगातार डिस्कशन हो, वर्कशॉप हो, सेमिनार्स हो, ताकि लोगों को अवेयर किया जा सके, ठीक है। उसके बाद यूथ पे बात करते हैं तो यहाँ पे हमको स्ट्रेटजी बनानी है, क्योंकि यूथ is the future. हमारे प्रधानमंत्री भी बार बार कहते हैं ना कि युवा ही देश का भविष्य है, तो युवाओं के लिए स्ट्रेटजी बनाई जाए, डेवलपमेंट इनिशिएटिव्स लाई जाए, स्किल डेवलपमेंट हो, ज्यादा यूनिवर्सिटीज हो, अच्छे से जो एजुकेशन है वो इंपार्ट की जाए, ठीक है। तो ये सारी चीजें हैं, ठीक है। और लगातार ये जो मेंबर्स है इस फोरम के, लगातार युवाओं से इंटरैक्ट करते रहे, ठीक है, और इनमें से कुछ लीडर्स को वो चुने जो इनकी प्रॉब्लम्स को एड्रेस करे, ठीक है। तो अब इसमें कंसल्टेशन होती रहती है दोस्तों, नेशनल और इंटरनेशनल भी। फिर चिल्ड्रंस की बात करते हैं, बहुत ही इंपॉर्टेंट, यही जो बच्चे हैं, अगर हम बच्चों को अच्छी एजुकेशन नहीं देंगे, राइट टू एजुकेशन तो वैसे हमारे संविधान में भी है, तो फिर हमारा भविष्य ही अंधकार में है। अब इसमें चिल्ड्रंस के इश्यूज डिस्कस किए जाते हैं, ठीक है। अगेन इसमें जो पार्लियामेंटेरियंस होते हैं, ठीक है, वो प्लेटफॉर्म प्रोवाइड करती है ताकि जो ideas, views, experience, expert practices है वो एक्सचेंज की जा सके। मतलब कोई भी अगर आइडिया दे रहा है, कोई भी अगर इनोवेटिव सोल्यूशन दे रहा है कि बच्चों का ये इशू है और उसको एड्रेस कर सकते हैं हम, तो उसका स्वागत है। अब यहाँ पे डिफरेंट वर्कशॉप्स की जाती हैं, प्रोग्राम्स होते हैं, सेमिनार्स होते हैं, वही चीज है, ठीक है। मैंने बताया ना वो ऑब्जेक्टिव सब आप कट कॉपी पेस्ट कर दीजिए, ठीक है। फिर उसके बाद यूनिसेफ, यूनाइटेड नेशंस एजेंसीज के साथ भी हम कोलैबोरेट करते हैं, ठीक है, क्योंकि बच्चों को तो देखना ही है ना, मैल न्यूट्रिशन से लड़ना है हमको, एजुकेशन से लड़ना है, बच्चों को एजुकेशन मिलती नहीं है, कई बार तो बच्चों की ट्रैफिकिंग होती है, तो उन सबको रोकना है, तो वो सारे इश्यूज इंपॉर्टेंट है। उसके बाद पॉपुलेशन और पब्लिक हेल्थ, ठीक है। अब जाहिर सी बात है इसमें भी हम स्ट्रेटजी बनाएंगे, ठीक है, और जो पब्लिक हेल्थ के इश्यूज है उस पे जो कंसर्न स्ट्रेटजी होगी वो बनाएंगे, ग्रास रूट लेवल पे काम होगा, डब्ल्यू एच ओ जैसे ऑर्गेनाइजेशन से हम कोलैबोरेट करेंगे। फिर ग्लोबल वार्मिंग और क्लाइमेट चेंज, इसमें सबसे इंपॉर्टेंट तो यही है कि जो नॉर्म्स हैं, जो इंटरनेशनल नॉर्म्स हैं, जैसे पेरिस क्लाइमेट चेंज जो बता रहा है, ठीक है, उसकी जो नॉर्म्स है हम उसको फॉलो करें। दो सौ कंट्रीज ने उसको साइन किया है, ठीक है, पेरिस क्लाइमेट डील, तो उसको हम देखें, क्लाइमेट चेंज को एड्रेस करें, अपना कार्बन एमिशन कम करें, ग्रीन हाउस गैसेस को कम करें, इंडस्ट्रीज से बहुत ज्यादा पॉल्यूशन होता है उसको देखें, तो इसकी प्रॉपर स्ट्रेटजीज बनानी होगी, ठीक है। तो इसमें भी वही सारी चीजें हैं कि स्ट्रेटजीज बनाओ, डिस्कस करो, सेमिनार करो, वर्कशॉप करो, सबको अवेयर करो। उसके बाद डिजास्टर मैनेजमेंट, अब अभी बीते पांच छह सालों में बहुत ज्यादा डिजास्टर्स आ रहे हैं। डिजास्टर मैनेजमेंट की बात करें दोस्तों तो आजकल डिजास्टर्स भी बहुत ज्यादा आ रहे हैं, आपदाएं भी बहुत ज्यादा आ रही हैं, प्राकृतिक आपदा ने भी हमारी बैंड बजाई हुई है। पिछले साल फ्लड्स आए थे ना, तो उसकी भी प्रॉपर स्ट्रैटेजी बनाई जाए, ठीक है। अब आपको पता ही है कि एन डी आर एफ हमारे यहाँ है, ठीक है, तो बहुत बढ़िया काम करती है। जब भी डिजास्टर आता है वो हमेशा पहले पहुंचते हैं। और अगेन सेमिनार्स को ऑर्गेनाइज किया जाए, वर्कशॉप को ऑर्गेनाइज किया जाए ताकि अवेयरनेस फैलाई जा सके। इसमें जो मेंबर्स ऑफ पार्लियामेंट है वो तरीके बताते हैं कि कैसे हम डिजास्टर मैनेजमेंट को रोक सकते हैं। हालांकि ये सारे फोरम्स के लिए है। उसके बाद अगेन किस तरीके से हम अपने आर्टिस्ट और क्राफ्ट्समैन को प्रोटेक्ट कर सके, तो इसमें भी वही चीज है कि स्ट्रेटजीज बनाई जाए, बाकायदा वर्कशॉप, सेमिनार्स और ओरिएंटेशन प्रोग्राम्स हो। इसमें सिविल सोसाइटी का भी बहुत ज्यादा योगदान जरूरी है, हमारा भी योगदान जरूरी है। और उसमें इंस्टीट्यूट्स बनाई जाए, ठीक है ना, जैसे K V I C, Khadi and village industries commission, ठीक है, इस तरीके के अगर इंस्टीट्यूट बनाए जाएंगे ताकि हम इनकी प्रॉब्लम्स को एड्रेस कर सकें, ये बहुत हेल्पफुल होगा। फिर प्रोजेक्ट असाइनमेंट लिए जाए, तो ये सारी चीजें। उसके बाद फिर millennium development goals M D G क्या क्या है, आप देख सकते हैं कि सबसे पहले हमको गरीबी से लड़ना है, गरीबी को मिटाना है दो हज़ार तीस तक, भूखमरी से लड़ना है, यूनिवर्सल प्राइमरी एजुकेशन होनी चाहिए, gender equality, empowerment empowerment of women, reduction of child mortality, उसके बाद मैटरनल हेल्थ हमको इंप्रूव करना है, एच I V AIDS से लड़ना है, मलेरिया और बाकी बीमारियों को हटाना है। तो उसके लिए भी ये दो हज़ार पंद्रह में टारगेट सेट हुए थे, ठीक है, इसके लिए भी फोरम बनाई गई है। और आप देखते ही रहते होंगे कि जो हमारी सरकार है इसी फोरम के जरिए से बहुत सारी स्कीम्स लॉन्च करती है और फंडिंग भी करती है, ठीक है। तो भैया ये यूनाइटेड नेशंस है, तो यूनाइटेड नेशंस की एजेंसी के साथ हम कोलैबोरेट करते हैं। ये लेक्चर था दोस्तों, I hope आपको पसंद आया होगा। छोटा सा चैप्टर था दोस्तों, इसमें ज्यादा कुछ है नहीं। खुश रहिए, पढ़ते रहिए। This is Siddhant Agnihotri signing off.